उन्होंने क्या बोल रहे अब आके सवाल करें, मोहम्मद अगर सच्ची बात है तो मस्जिद अक्सा में कौन सी खिड़की कहाँ है, कौन सा दरवाजा कहाँ है, कौन सी तरफ क्या है, कौन सा डायरेक्शन में क्या है, ये हमारे को बताओ। देखो अब क्वेश्चन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन घबरा गए। अरे कोई अगर गया समझो कहीं तो भी पूरे एक ही बार जहन में रहते क्या उसको? कौन सी भी मस्जिद को अपन भी गए अगर तो कौन सी खिड़की कहाँ है, कौन सा दरवाजा कहाँ है, कौन सा झाड़ कहाँ है बोले तो याद नहीं रहता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबराए। अल्लाह ताला फौरन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया, आए मोहम्मद घबराने की जरूरत नहीं है, उसको जो सवाल करना है करने के लिए बोलो, तुम्हारे आंखों के सामने मैं मस्जिद अक्सा दिखा दूं। बोले मक्के के मुशरिक सवाल कर रहे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आंखों से देख रहे थे मस्जिद अक्सा को, उन्होंने जो सवाल करे वो सवाल का सही जवाब दिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कौन सी खिड़की का, कौन सी दरवाजे का पूरा बता दिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इतना बड़ा मोजज़ा देख के भी ये मक्के के मुशरिक हिदायत पे नहीं आए। अच्छा, हिदायत बोले तो बात याद आई भाई, <clears throat> हिदायत किसको बोलते जी? हिदायत बोले तो क्या? सीधा रास्ता। कौन सा सीधा रास्ता? अमेरिका जाने का, जन्नत में जाने का। तुम लोग सब मांग रहे कि नहीं मांग रहे? मांगे कभी अल्लाह से? अच्छा, मांगे बोले से लोग हाथ उठाओ भाई। हाँ, मांगे बोले से लोग हाथ उठाओ। थोड़े लोग देख रहे, बाजू में उठाए तो मैं उठा दूं, <laughs> बाजू में कौन उठाए तो मैं उठा दूं, नहीं तो नहीं उठा दूं। अब मैं क्या बोल के मांगे बोले तो क्या सवाल क्या जवाब देते बोलो? मांगे ना अल्लाह ताला से, क्या बोल के मांगे बोलो? माशाल्लाह, वेरी गुड भाई, हम सब मांग रहे। हाथ उठाए सो लोग आंच नहीं, हाथ जो नहीं उठाए उन्हों भी मांगे, हर दिन मांग रहे हम। क्या बोल के मांग रहे? इहदिना सिरातल मुस्तकीम। पढ़ते कि नहीं पढ़ते? ये तो है, अल्लाह हमें सीधे रास्ते पे चला, जो हिदायत वाला रास्ता है, जो जन्नत में ले जाने वाला रास्ता है। हर दिन मांग रहे हम लोग। तो हिदायत किसको देता अल्लाह? देखो यहां पर तो मोजज़ा दिखा, आंखों के सामने नबी मोजज़ा दिखाया उनको, सही सही बात बोले, फिर भी हिदायत नहीं मिला। क्यों नहीं मिली हिदायत? देखो हिदायत बोले तो जन्नत में जाने का रास्ता, जन्नत में जाना बोले तो खाली ऐसा नाम के मुसलमान, मुसलमाना का नाम रख लिए तो जन्नत में नहीं जाते। हिदायत बोले तो उसको ईमान क्या है, Islam क्या है मालूम होना, उन्हें पांच टाइम नमाजी नमाज पढ़ना, उन्हें रमजान के रोजे रखना, ज़कात देना, पूरे Islam को फॉलो करना, ये है हिदायत, ये है सीधा रास्ते पे उन्हें बोले ऐसा। तो ये किसको मिलता मालूम है? जिसके दिल में तड़प है उसको मिलता है। यहां एक अहम बात बोल रहा हूं मैं, अगर शायद आप याद रखेंगे तो आपको हजारों लाखों में भी शायद ये बात नहीं मिलती होंगी, याद रख लो, हमेशा मरे तक याद रख लो।
Hidayat Kisko Milti? पहली चीज जवाब दो, किसको भी भाई नमाज पढ़ने की तौफीक मिल जाना बहुत बड़ी बात है। कुरान और सुन्नत की बात समझ में आ जाना बहुत बड़ी बात है। जिंदगी भर नेक आमाल करने की तौफीक मिल जाना यह हिदायत है, बहुत बड़ी बात है। यह किसको मिलता? सबसे पहले जिसके अंदर तड़प है ना, जिसके अंदर तड़प है ना उसको मिल जाता। जो मांगता अल्लाह मुझे चला सीधे रास्ते पे, अल्लाह मुझे नमाज की तौफीक दे, अल्लाह उसको देता। जो मांगता उसको देता, जिसके दिल में नहीं है उसको नहीं देता। अब मक्के के मुशरिक, यहां बड़ी अहम बात बोल रहा हूं मैं आपको, यहां एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुअज्ज़ा दिखाए, उसके अलावा उसके अलावा सालेह अलैहिस्सलाम की कौम क्या बोली मालूम है? तुम भी हमारे को एक मुअज्ज़ा दिखाना, मुअज्ज़ा दिखाए तो हम मानते बोले। सालेह अलैहिस्सलाम को भी एक मुअज्ज़ा दिया था अल्लाह ताला, कौन सा? ऊँटनी का। और वो कैसा डिमांड करे मालूम है? हम आंखों के सामने जो पहाड़ देख रहे हैं ना, वो पहाड़ में से, वो पत्थर में से ऊंटनी निकलना और ऊंटनी का बच्चा भी रहना, ऊंटनी आके हमारे आंखें के सामने बच्चा भी पैदा करना, ऐसा दिखाओ बोल के बोले। अब ये देखने के बाद भी वो लोग ईमान नहीं लाए, तो क्यों नहीं मिलता लोगों को हिदायत? इतना बड़ा मोजज़ा देखने के बाद, यहां पर भी मक्के के मुशरिक इतना बड़ा मोजज़ा देखे, फिर भी हिदायत क्यों नहीं मिला? क्यों नहीं मिली हिदायत? क्यों मालूम है? ये लोग जो हिदायत मांग, ये लोग जो मोजज़ा मांगते ना, डिमांड करते ना, ऊंटनी निकालो, हाथा में से ऊद निकालो, फूला निकालो, फूके तो नारियला निकलना, नींबुआ दिखना। हाँ, ये, ये आज के झूठे आमिल बाबा उनके चक्कर में आके लोग ये मांगते। अल्लाह के रसूलों के साथ वो कौम वो मांगती थी मोजज़ा कुछ तो भी दिखाओ बोल के। तो मांगने वाले के दिल में क्या रहता था? हम ऊंटनी का डिमांड कर रहे, इन्हें ऊंटनी निकालता नहीं, दिखाता नहीं, हम सीधे रास्ते पे आते नहीं, खाली मजाक उड़ाने के वास्ते मांगे। समझ में आई बात? ये पॉइंट की बात है, शायद आपको अगर समझ में आए तो लाखों में एक बात है, हिदायत क्यों नहीं मिलती इसका जवाब है। अल्लाह के रसूल को भी इन्होंने क्या नीयत से मांग रहे? <clears throat> फलस्तीन के मस्जिदों के दरवाजे खिड़कियां क्यों मांग रहे मालूम है? इन्हों बोलते नहीं, ये होता नहीं, खाली मजाक उड़ा सकते इसका। अच्छा, हम इस सीधे रास्ते पे, हम सीधे रास्ते, देखो अगर उनके दिल में होता सही भी, अगर मोहम्मद हमारे को सही सही खिड़कियां और दरवाजे पूरे निशानियां दिखा दिए तो हम कलमा पढ़ लेते, अगर ये नीयत से सवाल करे तो अल्लाह ताला उनको हिदायत दे देता था। लेकिन उन्होंने मजाक करने की नीयत से पूछे, अल्लाह उनको हिदायत नहीं देता। तो आज भी अगर कोई नमाज में यहाँ हाथ बनना की, यहाँ बनना की, दरगाह करने क्यों नहीं जाना, फातिहा क्यों नहीं देना, ये रस्म क्यों नहीं करना, वो न, जो सवाल करता ना, सवाल करने वाला भी अगर मजाक के लिए सवाल करा समझो, उसको हिदायत नहीं मिलता। नहीं, अगर सवाल का सही जवाब मिले तो मैं सुधर जाता हूं, बल्कि सवाल करता ना उसको हिदायत मिल जाती। बस ये समझ लो आप।